कि क्या होगा अगर किसी का डॉक्टर ही उसकी जान ले ले वह डॉक्टर जो जिन्दगियां बचाता है वही किसी का मडर कर दे जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं डॉक्टर हैरोल्ड शिपमैन की जिन्होंने 1975 और 1998 के बीच लगभग 260 लोगों की जाने ली डॉक्टर हैरोल डॉक्टर शिपमैन एक बिर्टिस डॉक्टर और सीरियल किलर जिनको डॉक्टर डैथ और एंजल ऑपड़ देथ के नाम से भी जाना जाता था इन्होंने 1975 और 1998 के बीच लगभग 260 लोगों की जाने ली आगे बढ़ने से पहले हम डॉक्टर शिपमैन की अर्ली लाइफ के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं इनका जनम 14 जनौरी 1946 को इंगलेंड के नोटिंगम शहर में एक बिर्टिस मिडल क्लास फैमिली में हुआ था शुरू से ही एक प्राइट स्टुडेंट होने के चलते उनका इंट्रेस्ट मेडिकल साइंस में तब बढ़ गया जब उनकी दर्द कम कर सके मौर्फिन एक नशीली दवा होती है जिसको अफिम से प्राप्त किया जाता है और यह हैं ऐसे हिनिये दर्द को खतम करने या कम करने में लाब धायक होती है उनकी मा का लंग कैंसर से जूजना और मातर 43 साल की उमर में उनकी मृत्यों हो जाने से इन पर 1970 में अपनी पढ़ाई University of Leeds से पूरी करने के बाद वो एज डॉक्टर एंड जनरल प्रैटिशनर काम करने लगे उन्होंने साधरन रूप से Old Days महिलाओं की हत्या की हाला कि उनके यंग गेस्ट विक्टिम 41 साल के पुरुष जनरली वो पेसेंट्स को डायमॉर्फिन और इस कि वो उनके साथ बिलकुल कॉंफर्टेबल हो सके जनरली वो पेसेंट्स के साथ इतना अच्छा बर्काव करते कि पेसेंट्स भी उन्हें एज अच्छे डॉक्टर के रूप में देखते और उन्हें लाइक करने लगते 20 फरवरी 1998 में स्टीफन डिक्सन ने अपने पिता के बारे में जो कैंसर से जूट रहे थे डॉक्टर हैरोल्ड से पूछा और चार दिन बाद शिपमेन ने उनकी हत्या कर दी इंग्लेंड के संस्कृति में जनरली डेट बोडीज को दफनाया जाता है लेकिन डॉक्टर शिपमेन में अपने पूरी लाइफ में 215 डेथ सर्टिफिकेट बनाए जिनमें से सिर्फ तीन लोगों के अलावा सभी लोगों की डेट बोडीज को चलाया गया इससे सप्जाहर होता है कि वो डेट बोडिज को इसलिए जलाते थे ताकि वो पीछे कोई सबूत ना छोड़ पाएं या फिर पीछे कोई सबूत ना रहें एंडी बोडीज को जलाने से पहले भी एक सेकिन डॉक्टर की जरुप पढ़ती है जो कोज ओब डेथ कन्फर्म कर सके और ना ही कोई थार्ड डॉक्टर जो पेपर्स चेक करता एक और रिपोर्ट में ये पाया गया कि सन 1996 में डॉक्टर हेरल्ड शिपमेन ने लगबग 12,000 मिली ग्राम डायमॉर्फिन प्रेस्क्राइब किया था सिर्फ एक पेसेंट के लिए जो की 360 लोगों को मारने के लिए काफी है अलाकि इस बात का अहुस्पिटल अथॉर्टीज को पता चला तो उन्होंने डायमॉर्फिन के यूज पे एंडायमॉर्फिन के प्रेस्क्रिप्सन पे कंट्रॉल भी किया लेकिन उनके दुआरा डेथ् सब्सक्रिदारी थी बताया जाता है कि 1997 में उन्होंने हाइस्ट 37 लोगों की हत्या की यह तो थे डॉक्टर हैरोल्डशिप में के कारणा में अब हम बात करेंगे कि उनको पकड़ा कैसे गया हाव वाज ही कॉट डूइंग दीज मर्डर्स उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेस हाई थे लेकिन कोई पुक्ता सुबूत ना होने के कारण पुलिस को यह इन्वेस्टिगेशन को भी बंद करना पड़ा है महीन बाद एक टैक्सी ड्राइवर ने पुलिस को इंफॉर्म किया कि उन्हें लगता है कि डॉक्टर शिपमेन ने लगभग 21 लोगों की जान ली है क्योंकि जिन पैसेंट्स को वो उस होस्पिटल में लेके गए थे शिपमेन के होस्पिटल के अंदर उन में से मॉस्ट अब दे पैसेंट्स वर डाइड आफ्टर सम टाइम उन लेकिन इतना भी काफी नहीं था पुलिस को कोई ठोस सुबूत चाहिए था उसको गिरफतार कर करने के लिए तब घटी कैथीन करंटी एक और डेडी की घटना जिसमें पाया गया कि डॉक्टर हैरोल्ड शिपमेन उसके प्रसनल डॉक्टर थे और वो उसको हम ट्रीटमेंट भी दिया करते थे एज यूजवल डॉक्टर शिपमेन ने कैथीन का भी खून कर दिया लेकिन बींग हर डॉक्टर उन्होंने बताया कि कैथीन की डेट एक नॉर्मल डेट है लेकिन उसक के दाएरे में तब भसे जब पाया गया कि कैथीन ने अपनी चार लाग डॉलर की जमीन और अधर प्रोपरटी डॉक्टर हैरोल्ड के नाम लिखी थी ना कि अपनी बेटी के नाम इसलिए पुलिस ने दोबारा से इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी जब कैथीन गरंडी का पॉस्ट मोर्टरम कराया गया तो उसमें पाया गया कि उसको डायमॉर्फिन के हाई डॉजिस दिये गये थे और इनहीं के वज़ासा उनकी मृत्यू हुई थी लेकिन हैरोल्ड की रिपोर्ट के मताबिक कैथीन गरंडी एक ड्रग एडिक्ट थी बाद में इन्वेस्टिगेशन में यहें भी पाया गया कि ड्रग एडिक्शन की रिपोर्ट उनके मृत्यों के बाद ही डॉक्टर हैरोल्ड ने एड की थी इस तरह इस केस का खुलासा हुआ बाद में इन्वेस्टिगेशन में पाया गया कि उनके दोहरा लगभग 250 से 260 लोगों का मर्डर किया गया था इसके बाद सन 2000 में उनको उम्रकेद की सजा हुई लेकिन चार साल बाद 2004 में उन्होंने जेल में ही स्वीसाइड कर लिया इस क्वेस्टिन का आंसर लोग कई कंस्प्रेसी थेयरीज में ढूनने का प्रियास करते हैं कुछ लोगों का मानना है कि वो किसी न किसी परकार से अपनी मा की मिरत्यू का बदला लेना चाहते थे वही कुछ लोग मानते हैं कि वो दिखाना चाहते थे कि वो कितना पावरफुल है एजे डॉक्टर वो कितनी पावर पोजैस करते हैं हाला कि इन इंसिडेंट्स का कोई ठोस कारण नहीं मिल सका है लेकिन डैम जैनत स्मित जो कि इस केस की इन्वेस्टिगेशन ओफिसर थी उनका मानना था कि डॉक्टर हैरोल्ड वाज एन एडिक्टिव प्रस्नालिटी शायद लोगों को मारना उनका एडिक्शन बन चुका था और बाद में ये एडिक्शन इतना खतरनाक हो गया कि ये आउट आफ कंट्रोल हो गया जैसा कि वो बताती है कि उन्होंने बीच में लोगों को मानना बंद कर दिया था लेकिन बाद में जब उन्होंने लोगों को दुबारा से मानना शुरू किया तो ये एडिक्शन इतना जादा खतरनाक हो चुका था